So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी SHARES की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक में अगर आप देखोगे तो 92.90 रुपीज़ के अराउंड तक की एक क्लोजिंग देखने को हमें मिल जाती है। रिटर्न्स की बात की जाए तो स्टॉक ने आज काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए। कल जो लेवल हमने डिस्कस किए थे उसके हिसाब से शेयर काफ़ी अच्छी रिकवरी बताता हुआ हमें नज़र आया। 1.75 रुपीज़ के अराउंड तक अगर आप देखोगे तो शेयर में अच्छी रैली नज़र आ जाती है। और वही अगर हम देखें पिछले पाँच दिनों में स्टॉक गिर रहा था, एक महीने में बढ़त नज़र आती है। तो यहाँ पर अगर देखें NHPC के लेवल्स क्या है, यहाँ पर क्या कहते हैं, स्टॉक किस तरीके से यहाँ पर आगे परफॉर्म कर सकता है, वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आज अगर हम देखें तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक ने एक रिकवरी बताई। कल जो लेवल हमने डिस्कस किए उसके हिसाब से सपोर्ट लेके स्टॉक ने अच्छी रैली यहाँ पर बता दी और अब ये शेयर धीरे धीरे आगे की ओर जा भी रहा है। ठीक क्लियरली हमने कल ही कह दिया था कि स्टॉक में ये जो फॉल आ रहा है यहाँ पर भले ये गिरावट आ रही हो बट डरने वाली बात नहीं है। स्टॉक में अगर देखें डाउन साइड की ओर से एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जहाँ पर सपोर्ट लेके शेयर जो है ऊपर की ओर के अच्छे रिटर्न बता सकता है। एग्जैक्टली स्टॉक ने वही चीज़ की, स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ हमें नजर आ रहा है। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सीजन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर अगर ये गिरता भी है तो इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के ब्रेकडाउन पर ही ये फॉल आएगा, आ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें इस ट्रेड लाइन को आज काफ़ी हद तक रिस्पेक्ट देता हुआ ही शेयर आगे बढ़ रहा है और यहाँ पर अगर अगेन सपोर्ट ले लेता है तो अगेन एक बड़ी बढ़त आ जाएगी। तो गिरावट के, आ, गिरावट के पीछे का रीज़न हम पहले भी यहाँ पर क्लियर कर चुके थे, पहले भी हमने लेवल डिस्कस किए हुए थे। हमने एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में अगर आप देखोगे तो यहाँ से अच्छे सपोर्ट हमें नज़र आते हैं और स्टॉक में अगर देखें एक प्रॉपर सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी हमें देखने को मिल जाता है। इसी सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के बाद शेयर में यहाँ से एक ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में गिरावट आई, फिर अगेन एक फॉल देखने को मिला और यहाँ पर हमने पहले ही कहा था कि एक सपोर्ट ले सकता है और एग्जैक्टली सपोर्ट लेके शेयर ऊपर की ओर गया है। तो अभी अगर देखिए इससे अपनी ग्रोथ को अगर कंटिन्यू रखना है, बढ़त कंटिन्यू रखना है तो इसको ए लेवल भी ब्रेक करना होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर देखिए इसी लेवल से ये सस्टेन किया था, क्योंकि यहाँ से हम फॉल इसमें देख चुके हैं। तो यहाँ पर अगर ये ब्रेकआउट दे देता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली अपसाइड की ओर की देखने को मिल सकती है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखना चाहिए। और यहाँ पर जो सपोर्ट की हमने बात की कि, कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इसने सपोर्ट लिया, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में पहले एक डबल बॉटम हम देख चुके हैं, इसके बाद कंसोलिडेशन हम देख चुके हैं, सस्टेन करके स्टॉक अच्छा ऊपर गया था। तो इसीलिए लेवल हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट था कि यहाँ पर अगर पहले ब्रेकआउट मिला है तो स्टॉक यहीं पर सस्टेन करेगा। एग्जैक्टली सस्टेन करके अच्छे रिटर्न यहाँ पर मिल रहा है। तो एक ब्रेकआउट का वेट करो, कल तो छुट्टी है बट परसों के दिन यहाँ से एक श्योरली एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। तो वेट करेंगे यहाँ पर आगे क्या होगा। और वही अगर आप देखोगे थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर ऊपर की जो रेंज है ब्रेक होना काफ़ी हद तक आईएमपी है, क्योंकि इस रेंज पे अगर देखें तो पहले भी स्टॉक में यहाँ से फॉल आ चुके हैं, तो इसीलिए रेंज ब्रेकआउट यहाँ पर मिलना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर अगर देखें इसमें काफ़ी डिटेल में हम एनालिसिस करेंगे कल, और अभी के लिए बस इतना ही। अब बढ़ते आगे हमारे नेक्स्ट स्टॉक की ओर। जो नेक्स्ट शेयर है हमारा उसका नाम है S J V N limited. S J V N limited की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने आज एक अच्छी रैली बताई है। स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न आज हमें देता हुआ नज़र आ रहा है। CMD को लेकर काफ़ी बड़ा फैसला SJVN में यहाँ पर हुआ है। पहले बात कर लेते हैं स्टॉक ने क्लोजिंग कहाँ दी, तो one thirty two point thirty rupees के अराउंड ये शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ यहाँ पर नज़र आया है। रिटर्न की अगर हम बात कर ले तो स्टॉक में अगर आप देखोगे तो पॉजिटिव रिटर्न है। मॉर्निंग में ही गैप अप ओपन हुआ था, बट इसने मॉर्निंग में गैप अप के बावजूद एक फॉल बता दिया। फिर यहाँ पर ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट के बाद एक रिकवरी बताई और यहाँ पर कंटिन्यूसली स्टॉक बढ़ता गया और एक रुपये साठ पैसे के अराउंड एक अच्छी रैली स्टॉक ने बताई। वन पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंट के बिहाफ पर ये शेयर आगे बढ़ा है। लास्ट फाइव डेज़ की बात करें तो काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशंस नज़र आते हैं, स्टॉक में बढ़त भी रही, गिरावट भी रही, बट एक महीने की बात करें तो स्टॉक में एक शार्प रैली भी हमें नज़र आ जाती है। यहाँ पर एक न्यूज़ आई है, तो न्यूज़ के ऊपर अगर हम फोकस करें तो सुशील शर्मा जो है, सुशील शर्मा यहाँ पर रहने वाले हैं नेक्स्ट CMD। तो एक बड़े डिसीजंस यहाँ पर लिए गए। सुशील शर्मा जो है यहाँ पर नेक्स्ट CMD होने वाले इस पर्टिकुलर कंपनी के। तो एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है गाइस, इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो, आप क्लियरली देख सकते हो। Sushil Sharma Sharma is said to be next chairman and managing director of SJVN Limited. He has been recommended for the post by the Public Enterprises Selection Board. तो PESB की ओर से यहाँ पर अगर देखिए रिकमेंड किया गया तो एक काफ़ी बड़ी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो आठ अप्रैल के दिन ये पैनल बिठाया गया था और उसमें डिसीजन यहाँ पर ले लिया गया। तो ये काफ़ी अच्छी पॉजिटिव चीज़ हमें नज़र आ रही है SJVN में। तो देखेंगे इसका क्या इफेक्ट रहता है इस शेयर में आगे। अब बात करें वॉल्यूम की तो वॉल्यूम भी स्टॉक में अच्छा रहा है। दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमने स्टॉक में देखा और वही अगर देखिए दो करोड़ के ट्रेड वैल्यू के साथ साथ कल भी दो करोड़ का ही ट्रेड वैल्यू था। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े पॉजिटिव है जिसमें हंड्रेड परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कहते हैं। इन पॉइंट्स के ऊपर भी आप नज़र रखो। SJVN के लेवल्स कैसे है, किन लेवल्स के ऊपर हमें फोकस रखना चाहिए। तो कल जो पॉइंट हमने डिस्कस किए थे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, कल हमें लग रहा था कि गिरावट आ सकती है, 128 के अराउंड ये सपोर्ट ले सकता है, बट यहाँ पर एक अच्छी रैली इसने बताई, अच्छे रिटर्न यहाँ पर इसने बताया। हालांकि इसने गिराव, गिरने की पूरी कोशिश यहाँ पर की, बट ऊपर की ओर सस्टेन कर गया था। हालांकि यहाँ से भी ब्रेकडाउन आया, बट स्टॉक अगर देखें इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड इसने सपोर्ट शो किया और अगेन ऊपर की ओर के इसने जंप लगा दिया। बट एक चीज़ आपको ध्यान रखनी, इसे अगर ऊपर जाना है तो इसके ऊपर सस्टेन करके ऊपर जाना होगा। अगर इसके नीचे अगर है तो अभी भी इसमें नेगेटिव एक फॉल देखने को मिल सकता है, गिरावट यहाँ पर देखने को मिल सकती है गाइस। इस पॉइंट के ऊपर आपको यहाँ पर नज़र रखनी चाहिए। पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे तो काफ़ी हद तक एक क्रूशियल लेवल पर है ये शेयर, ये हम कह सकते हैं। यहाँ पर अगर देखिए इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के ऊपर आप फोकस रख सकते हो। इस ट्रेड लाइन के ऊपर यहाँ पर ये सपोर्ट शो कर रहा है, ये चीज़ हमें देखने को मिलती है क्योंकि यहाँ पर भी सपोर्ट इसने लिया है, यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर गया, अगेन अगेन यहाँ पर सपोर्ट इसने ले लिया है। तो यहाँ से अगर देखिए एक सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है, अगर ब्रेकडाउन इस ट्रेड लाइन का हुआ तो यहाँ से एक फॉल भी हमें देखने को मिल सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर आपको नज़र रखनी चाहिए। और साथ ही अगर देखिए ये वाली ट्रेड लाइन भी इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि इस ट्रेड लाइन की भी अगर हम बात करें तो ये ट्रेड लाइन काफ़ी हद तक आईएमपी रहने वाली है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन में यहाँ पर रेजिस्टेंस रहे, यहाँ से रेजिस्टेंस रहे और अगेन यहाँ से भी, तो हो सकता है एक सस्टेन करके ऊपर की ओर जाए या फिर ब्रेकडाउन देखिए डाउन साइड की ओर आ जाए। तो ये दो लेवल जो है, दो जो पॉइंट्स जो है जो हमने यहाँ पर डिस्कस किए, काफ़ी हद तक आईएमपी पॉइंट्स रहने वाले हैं। तो इन पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना चाहिए। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न है तो इसमें एज ए लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से किन पर्टिकुलर लेवल्स के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए, तो उन लेवल्स को भी हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब बात करते हैं हमारे एक बड़ी न्यूज़ ADANI आ रही है ADANI को लेकर। तो यहाँ पर अगर देखिए AGEL to invest 1.5 trillion in developing world's largest RE park in Khavda. तो यहाँ पर अगर देखें खावड़ा में जो गुजरात में है वहाँ पर यहाँ पे 1.5 ट्रिलियन का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट हो रहा है। और वही अगर देखें 2030 तक ये 26 गीगावाट तक, सॉरी 45 गीगावाट का यहाँ पर जो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है वो इंस्टॉल करेंगे। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है, जो ADANI है, ADANI ग्रीन, तो उनकी ओर से एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर ADANI है आ रही है। ADANI Green Energy Limited plans to invest about 1.5 trillion through 2030 to develop the world largest renewable energy plant with 30 gigawatt capacity. तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। और यहाँ पर ADANI ग्रीन की भी अगर हम बात कर ले तो लेवल्स क्या कहते हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ADANI ग्रीन के लेवल्स के ऊपर हम आ जाते हैं। तो स्टॉक में अगर देखें अभी तो गिरावट नज़र आ रही है, बट स्टॉक में पहले काफ़ी अच्छे स्पाइक हमने देखे थे। आठ अप्रैल के बाद तो स्टॉक सेवेंटी सेवन रुपीज़ तक बढ़ गया, अभी गिरावट आ रही है, प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, बट शेयर में आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ नज़र आ सकती है क्योंकि कंटिन्यूसली कई बड़े डिसीजंस कंपनी की ओर से यहाँ पर लिए जा रहा है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं इन पर्टिकुलर SHARES को लेकर इस वीडियो में। I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.